गुड मॉर्निंग और ये रिकॉर्डिंग मैं सुबह के चार बजे कर रहा हूँ, क्योंकि दिन में काफ़ी शोर शराबा हो जाता है कई बार तो रिकॉर्डिंग में परेशानी आती है। तो चलिए आज हम लोग ना मॉडर्न हिस्ट्री के प्रश्नों को देखेंगे, क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री है, उसका परसेंटेज काफ़ी ज़्यादा होता है एग्ज़ाम में। तो हम लोग उसके कुछ और अतिरिक्त सेट को देख लेंगे तो हमारा जो है ना कुछ अतिरिक्त मार्क्स का बेनिफिट हो जाएगा। तो शुरू करते हैं। पहले देखेंगे भारत का स्वतंत्रता आंदोलन। इसमें देखेंगे गांधी जी के आंदोलन, किसान आंदोलन एवं किसान सभा, ट्रेड यूनियन एवं साम्यवादी दल, रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड, खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, स्वराज पार्टी का गठन जो 1923 में हुआ, साइमन कमीशन जो 1927 में आया, कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन एवं पूर्ण स्वराज प्रस्ताव जो उन्नीस सौ उनतीस में हुआ, सविनय अवज्ञा आंदोलन, गांधी इरविन समझौता, कांग्रेस का कराची अधिवेशन जो उन्नीस सौ इकतीस में हुआ, गोल्ड मेज सम्मेलन, सांप्रदायिक पंचाट एवं पूना पैक्ट जो 1932 में हुआ पूना पैक्ट। इन सबसे संबंधित प्रश्न यहाँ पर होंगे। तो अगर इन सब चैप्टर को आप पढ़ लेते हैं तो अच्छा होगा। वैसे मेरी कोशिश रहेगी कि चैप्टर बाई चैप्टर मैं एक प्लेलिस्ट बना के इनको दूँ, ताकि आप अभी क्वेश्चन अटेम्प्ट करें या फिर बाद में। तो पहले उन सारे टॉपिक्स पे चले जाएँ और इसके बाद जो है ना यहाँ पे प्रश्नों को देखें। वैसे भी मैंने मॉडर्न हिस्ट्री को लेके कॉस्मोस पब्लिकेशन का लगभग सब करवा दिया है सारे चैप्टर्स। तो चलिए शुरू करते हैं। 1917-18 में अहमदाबाद में गांधी जी द्वारा चलाए गए सत्याग्रह में किसने हिस्सा लिया था? तो ये उस समय मजदूरों ने इसमें हिस्सा लिया था। निम्न में से कौन सी घटना सबसे पहले हुई? ये हुई थी चंपारण सत्याग्रह। भाई मैंने गांधी जी का केक फार्मूला बताया था कि पहले गांधी जी चंपारण गए, फिर अहमदाबाद, फिर खेड़ा गए थे। गांधी जी ने भारत में पहली बार सत्याग्रह आंदोलन बिहार में कहाँ प्रारंभ किया था? ये प्रारंभ किया था चंपारण में। ऐसे आसान प्रश्न भी आएँगे। गांधी जी का चंपारण आंदोलन था नील कर्मियों की समस्याओं के समाधान हेतु था। जो नील किसान थे उनकी समस्याओं के समाधान हेतु था। निम्नलिखित में से कौन महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह से संबद्ध हैं? तो देखिए राजकुमार शुक्ल हैं, सीधा वही इनको बुलाने के लिए गए थे। चंपारण आंदोलन से कौन संबंधित नहीं था? देखिए जयप्रकाश नारायण नहीं थे, बाकी राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण सिन्हा, जे बी कृपलानी, ये सब आए थे गांधी जी के साथ चंपारण। दक्षिण अफ्रीका से लौटने के पश्चात गांधी जी ने प्रथम सफल सत्याग्रह प्रारंभ किया।
ये प्रारंभ किया चंपारण में। महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम किस किसान आंदोलन में भाग लिया? भाई चंपारण आंदोलन में भाग लिया। बहुत ज़्यादा एक ही टॉपिक से प्रश्नों को दे दिया। चंपारण नील आंदोलन के राष्ट्रीय नेता कौन थे? जाहिर सी बात है महात्मा गांधी थे। महात्मा गांधी के चंपारण सत्याग्रह का किसने विरोध किया था? रविन्द्रनाथ टैगोर ने विरोध किया था। उस समय रविन्द्रनाथ टैगोर के नज़र में कुछ और और मामला था, वो हम लोग डिटेल से देखेंगे उसको। किसान आंदोलन एवं किसान सभा को हम लोग देखें तो भारतवर्ष का सर्वप्रथम किसान आंदोलन था, तो ये था बिजौलिया आंदोलन को बोलेंगे हम लोग। भारतवर्ष का सर्वप्रथम किसान आंदोलन जो था ना, वो बिजौलिया जो आंदोलन था उसको हम लोग मानते हैं। निम्न में से कौन फरवरी 1918 में स्थापित यूपी किसान सभा की स्थापना से संबद्ध नहीं था? जवाहरलाल नेहरू संबद्ध नहीं थे। वह प्रदेश नेता, वह प्रदेश कौन था जहाँ बाबा रामचंद्र ने किसानों को संगठित किया? देखिए, अवध में बाबा रामचंद्र सक्रिय थे किसानों को संगठित करने में। अवध के एका आंदोलन का उद्देश्य क्या था? ये था लगान की नगद में परिवर्तन। अखिल भारतीय किसान सभा के प्रथम सत्र की अध्यक्षता किसने की? देखिए, स्वामी सहजानंद सरस्वती ने की थी ये। वह कौन जगह थी जहाँ अखिल भारतीय किसान सभा का पहला अधिवेशन हुआ था? वो था लखनऊ। लखनऊ में पहला अधिवेशन हुआ था। इनमें से कौन बिहार में किसान आंदोलन के साथ जुड़े थे? राजेंद्र प्रसाद किसान आंदोलन के साथ नज़दीकी रूप से जुड़े हुए थे। बारदोली सत्याग्रह जो 1928 का में हुआ था का नेतृत्व किया, ये किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल को मान सकते हैं कि इन्होंने इनकी अगुवाई में ये आंदोलन हुआ था, क्योंकि बारदोली सत्याग्रह से ही इनका नाम जो है ना सरदार जो है वो पड़ा, सरदार इनके नाम के साथ जुड़ गया था। बारदोली की महिलाओं ने दिया था, जो गांधी जी ने उनके तरफ से इनको प्रदान किया। निम्न में से किस आंदोलन में सरदार वल्लभ भाई पटेल ने मुख्य भूमिका निभाई?
बारदोली सत्याग्रह में। वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी? ये दी महात्मा गांधी ने, बारदोली की महिलाओं की तरफ से दी। अब देखिए ये जो सेट है ना, एक ही तरह के क्वेश्चंस को बार बार रिपीट कर रहा है। इसे आप समझ सकते हैं कि जो इतना महत्वपूर्ण सेक्शंस है, इसमें भी अगर आपने एक बार कॉन्सेप्ट को समझ लिया तो आप सारे क्वेश्चंस बहुत आराम से कर पाएंगे। क्वेश्चंस कोई ज़्यादा मुश्किल है नहीं। महात्मा गांधी ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि उनकी बड़ी संगठन क्षमता के कारण किस आंदोलन में दी थी? जाहिर सी बात है वही बारदोली वाला मामला ही है, है ना। बारदोली सत्याग्रह में देखिए एकदम रिपीट कर रहा है प्रश्नों को। भूदान आंदोलन किसने प्रारंभ किया? आचार्य विनोबा भावे ने। भूदान आंदोलन की शुरुआत हुई थी, ये शुरुआत हुई थी आंध्र प्रदेश राज्य से हुई थी ये शुरुआत। ये महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत लोगों को ध्यान में नहीं होता है, लेकिन जो पढ़े हुए हैं उनके लिए ये ज़्यादा मुश्किल नहीं है। अब ट्रेड यूनियन एवं साम्यवादी दल से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। भारत में 1918 में प्रथम मजदूर संघ की स्थापना की, तो ये की थी वीपी वाडिया ने। निम्नलिखित में से किसने अहमदाबाद टेक्सटाइल लेबर एसोसिएशन की स्थापना की? ये की थी महात्मा गांधी ने। भारत ट्रेड यूनियन कांग्रेस के पहले अध्यक्ष कौन थे? ये थे लाला लाजपत राय। बम्बई में अखिल भारतीय व्यापार संघ कांग्रेस की स्थापना कब हुई? ये हुई थी सन 1920 में। अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के 1920 में बम्बई में हुए प्रथम अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। ये अध्यक्षता की थी लाला लाजपत राय ने। कानपुर षड्यंत्र मुकदमा किस आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध था? ये था साम्यवादी आंदोलन के विरुद्ध था ये। ट्रेड यूनियन आंदोलन के क्रांतिकारी चरण का समय क्या था? ये था 1926 से उन्नीस सौ उनचालीस तक। 1940 में रेडिकल डेमोक्रेटिक पार्टी का गठन किसने किया? ये किया था एम एन राय ने। अब रॉलेट एक्ट से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। रॉलेट एक्ट भारत में लागू किया गया था, ये किया गया था सन 1919 में। जब रॉलेट एक्ट पारित हुआ था उस समय भारत का वायसराय कौन था? ये था लॉर्ड चेम्सफोर्ड। अखिल भारतीय राजनीति में गांधी का पहला साहसिक कदम था, तो ये था रॉलेट सत्याग्रह। अब देखते हैं रॉलेट एक्ट के विरोध में किसने लगान न देने का आंदोलन चलाने का सुझाव दिया था? तो ये बोला था स्वामी श्रद्धानंद ने। The anarchical and revolutionary crime act 1919 को सामान्य बोलचाल में कहा जाता है, ये कहा जाता है रॉलेट एक्ट। जलियांवाला बाग हत्याकांड को देखते हैं। कौन सी महत्वपूर्ण घटना जलियांवाला बाग नरसंहार के तुरंत पूर्व घटी थी? तो देखिए तुरंत घटी थी रॉलेट एक्ट का बनना बनी घटी थी। और अगर किचलू सत्यपाल और किचलू की गिरफ्तारी वाला हो तो वो चला जाएगा। तो आपको क्रोनोलॉजी याद रहना चाहिए। ये जो प्रश्न होता है ना उसका इंटीग्रल इंटीग्रल पार्ट होता है ये ऑप्शन, तो जैसा ऑप्शन होगा उसी के थ्रू हम लोग जाएंगे। तो अभी रॉलेट एक्ट का बनना जस्ट इससे पूर्व घटा था। जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ था, ये हुआ था तेरह अप्रैल 1919 को। अब एग्जाम में ना कई बार प्रश्न ऐसे आ सकते हैं कि जलियांवाला बाग हत्याकांड को कितने वर्ष हो चुके हैं, और इस तरह के प्रश्न भी बनेंगे। तो डेट याद है तो आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। जलियांवाला बाग कत्लेआम किस शहर में हुआ? ये हुआ था अमृतसर में। काफ़ी संख्या में लोग अमृतसर के जलियांवाला बाग में 13 अप्रैल 1919 को एकत्रित हुए थे गिरफ्तारी के विरोध में। देखिए किसकी गिरफ्तारी थी, तो डॉक्टर सैफुद्दीन किचलू और डॉक्टर सत्यपाल के, ये दोनों ही बहुत लोकप्रिय लोग थे। जलियांवाला बाग हत्याकांड 1919 में पंजाब में हुए अत्याचारों से अपने विरोध के रूप में किस विख्यात व्यक्ति ने ब्रिटिश सरकार द्वारा प्रदान की गई नाइट की उपाधि को वापस लौटा दिया? देखिए रविन्द्रनाथ टैगोर को नाइट की उपाधि दी गई थी जो उन्होंने इस घटना के बाद वापस कर दी थी। गांधी जी ने भी अपनी उपाधि लौटा दी थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में वायसराय की कार्यकारिणी परिषद की सदस्यता से किसने इस्तीफा दे दिया? देखिए ये थे शंकरन नायर। शंकरन नायर ने इस्तीफा दिया था। ये निम्न में से किसके द्वारा जलियांवाला कांड के विरोध में सर की उपाधि त्यागी गई?
देखिए, सर की उपाधि भी जो है ना रविन्द्रनाथ टैगोर ने ही त्याग दी थी। हंटर आयोग की नियुक्ति की गई थी। जलियांवाला बाग हत्याकांड के बाद हंटर कमीशन की स्थापना की गई थी। जन, जनरल डायर का नाम किस घटना से जुड़ा है? जलियांवाला बाग हत्याकांड से जुड़ा है। उधम सिंह ने जनरल डायर की हत्या की थी। खैर, वो अलग डायर को मार डाला था, फिर भी जलियांवाला बाग हत्याकांड के लिए जिम्मेदार माइकल ओ डायर को निम्न में से किसने मार डाला? ये उधम सिंह ने मार डाला। दरअसल वो डायर अलग थे, लेकिन हम लोग ज़्यादा इसमें अंदर में नहीं जाएँगे। उधम सिंह ने लंदन में किसको मारा? उधम सिंह ने लंदन में मार दिया था सर माइकल ओ डायर को, ठीक है ना। ये माइकल ओ डायर एक डिफरेंट व्यक्ति थे। खैर, 1919 में जघन्य जलियांवाला बाग कांड के समय भारत का वायसराय कौन था? ये थे लॉर्ड चेम्सफोर्ड। निम्नलिखित में से किसके कारण सार्वजनिक रोष की लहर उभरी जिसके फलस्वरूप जलियांवाला बाग में ब्रिटिश द्वारा जनसंहार की घटना घटी? तो देखिए, रॉलेट एक्ट के कारण जो है ना लोग सब थोड़े से विरोध विद्रोही हो गए थे। अब देखते हैं खिलाफत आंदोलन को। वर्ष 1919 में अखिल भारतीय खिलाफत सम्मेलन का अध्यक्ष किसे चुना गया? ये चुना गया महात्मा गांधी को। खिलाफत आंदोलन को समर्थन दिया था, ये दिया था गांधी जी ने। किसने खिलाफत आंदोलन को हिंदुओं और मुसलमानों की एकता के एक ऐसे अवसर के रूप में देखा जो सौ वर्षों में भी पुनः प्रस्तुत नहीं होगा? ये था महात्मा गांधी, ये थे। निम्नलिखित में से किसने महात्मा गांधी की खिलाफत आंदोलन में भागीदारी की भर्त्सना की थी? ये थे मोहम्मद अली जिन्ना। निम्नलिखित में से खिलाफत आंदोलन का परिणाम क्या था? तो देखिए, हिंदू मुस्लिम मतभेदों में कमी आई थी खिलाफत आंदोलन के कारण। वह व्यक्ति जिसने 4 अप्रैल 1919 को दिल्ली की जामा मस्जिद के प्रवचन मंच से हिंदू मुस्लिम एकता पर भाषण दिया, वे थे। तो ये थे स्वामी श्रद्धानंद। निम्नांकित में से किस भारतीय नेता ने खिलाफत आंदोलन का समर्थन नहीं किया था?
ये है मदन मोहन मालवीय, इन्होंने समर्थन नहीं किया था। 1920 के खिलाफत कमेटी की सभा जिसने गांधी को असहयोग आंदोलन के नेतृत्व को संभालने का अनुरोध किया, वह किस शहर में हुई थी? हम्म, ये हुई थी इलाहाबाद में। इस मिसाल में हम मुसलमानों को हिंदुओं से भिड़ा नहीं पाए। निम्नलिखित में से कौन सी एक घटना से एचिसन के इस कथन का संबंध है? ये खिलाफत और असहयोग आंदोलन में ऐसा कहा गया था। 1921 का मोपला आंदोलन शाखा थी। तो देखिए, मोपला आंदोलन भी जो था ना, वो खिलाफत आंदोलन का ही एक शाखा था। मोपला आंदोलन के दो फेज हुए थे, दरअसल और भी छिटपुट फेज थे, तो सब हम लोग थोड़ा सा डिटेल से पढ़ लें तो ज़्यादा बेहतर है। जैसे पहले लोग पढ़ते थे मोपला आंदोलन कहाँ हुआ था तो केरल में, इतने से काम चल जाता था, लेकिन अब इतने से काम नहीं चलेगा। अब देखते हैं असहयोग आंदोलन को। निम्नलिखित में से किसने 1920 के नागपुर के भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में असहयोग के प्रस्ताव को प्रस्तावित किया था? ये प्रस्तावित किया था सी आर दास ने। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने अपना भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने पहला असहयोग आंदोलन किस वर्ष में शुरू किया था? ये किया था 1920 में। महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया प्रथम जन आंदोलन था, ये था असहयोग आंदोलन। खिलाफत के प्रश्न पर असहयोग आंदोलन कब शुरू हुआ? ये शुरू हुआ 1920 में। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन कब प्रारंभ किया था? ये भी किया था 1920 में। एक वर्ष में स्वराज का नारा गांधी जी ने कब दिया? ये दिया था असहयोग आंदोलन के समय में। एक वर्ष के भीतर स्वराज की प्राप्ति लक्ष्य था, ये लक्ष्य था असहयोग आंदोलन का। ब्रिटिश सरकार ने महात्मा गांधी को जो उपाधि दी थी और जिसे उन्होंने असहयोग आंदोलन में वापस कर दी, वह थी वह थी कैसर ए हिंद। निम्न में से किसने असहयोग आंदोलन के दौरान अपनी वकालत छोड़ दी थी?
चितरंजन दास ने छोड़ दिया था। निम्नलिखित में से कौन चौरी चौरा कांड की वास्तविक तिथि है? यह है फरवरी पाँच, उन्नीस सौ बाईस। किस घटना के कारण गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस लिया था? चौरी चौरा कांड के बाद। चौरी चौरा की घटना के समय गांधी जी कहाँ थे? ये बारदोली में थे। चौरी चौरा में क्या हुआ था, जो उग्र भीड़ ने 22 पुलिसकर्मियों को थाने के अंदर जला दिया था। असहयोग आंदोलन 1920 में प्रारंभ हुआ था, बताइए यह कब समाप्त हुआ? दो साल चला, 1922 में यह समाप्त हो गया था। दिल्ली में 24 फरवरी 1922 को आयोजित अखिल भारतीय कांग्रेस समिति की बैठक में असहयोग आंदोलन वापस लेने के लिए गांधी जी के विरुद्ध निंदा प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था? अब गांधी जी के खिलाफ डॉक्टर मुंजे लेके आए थे निंदा प्रस्ताव। असहयोग आंदोलन के दौरान विदेशी वस्त्रों के लिए जलाए जाने पर किसने महात्मा गांधी को लिखा था, यह निष्ठुर बर्बादी है? अब ये रविन्द्रनाथ टैगोर ही इसको बता सकते थे, निष्ठुर बर्बादी उन्होंने ही बताया था। 1921-22 के असहयोग आंदोलन का मुख्य प्रतिफल क्या था? ये हुआ था हिंदू मुस्लिम एकता हुआ। अब देखते हैं स्वराज पार्टी का गठन जो 1923 में हुआ था। निम्न में से किसने स्वराज पार्टी निर्माण के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष पद से त्यागपत्र दिया था? ये त्यागपत्र दिया था सी आर दास ने। स्वराज पार्टी का गठन किसकी असफलता के बाद हुआ था? देखिए, असहयोग आंदोलन जब असफल हुआ ना, तो स्वराज पार्टी की इसके बाद स्थापना हुई। स्वराज पार्टी को संस्थापित किया था सी आर दास तथा मोतीलाल नेहरू ने। मोतीलाल नेहरू स्वराज दल के नेता थे। निम्न में से कौन दल में नहीं था? देखिए, जो दल में नहीं था वो कौन था? तो सी राजगोपालाचारी नहीं थे उस समय। निम्नलिखित में से कौन देशबंधु के नाम से प्रसिद्ध है? देखिए, कुछ नाम है ना, वो बस साथ में लिया कीजिए, जैसे नेताजी सुभाष चंद्र बोस, उसी तरह देशबंधु चितरंजन दास, तो ये एकदम एक फ्लो में ही ये नाम लिए जाते हैं। तो ये थे चितरंजन दास। स्वराज आम जनता के लिए होना चाहिए, केवल वर्गों के लिए नहीं, के प्रसिद्ध सूत्र की घोषणा की।
ये घोषणा की थी सी आर दास ने। कांग्रेस नेताओं द्वारा मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिपोर्ट की निंदा करने पर कई नरमपंथियों ने पार्टी को छोड़कर निम्न में से कौन सी पार्टी का गठन किया? ये थी Indian Liberal Federation. Central Legislative Assembly का प्रथम भारतीय अध्यक्ष स्पीकर कौन था? ये थे विट्ठल भाई जे पटेल। वे राष्ट्रीय नेता थे जो 1925 में सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली के अध्यक्ष निर्वाचित हुए थे। ये थे विट्ठल भाई पटेल। अब देखते हैं, बात करते हैं साइमन कमीशन की जो 1927 में आया था। साइमन साइमन कमीशन भारत किस वर्ष आया था? ये आया था 1928 में। साइमन कमीशन जो है वो भारत आया था 1928 में। साइमन आयोग नियुक्त किया गया था। ये 1927 में नियुक्त किया गया था, 1928 में भारत आया था। 1928 ईस्वी में साइमन कमीशन भारत की, भारत में किस उद्देश्य से आया था? देखिए, प्रशासनिक सुधार के विचार से आया था। भारतीयों ने साइमन कमीशन का बहिष्कार किया क्योंकि इसमें कोई सदस्य भारतीय नहीं था। अब भारत में प्रशासनिक सुधार के लिए आए हैं और कोई सदस्य भारतीय नहीं है तो समझिए नाराज होना एकदम से स्वाभाविक था। लाला लाजपत राय घायल हुए थे। साइमन कमीशन के विरोध में लाठी चार्ज में घायल हो गए थे लाला लाजपत राय। पंजाब केसरी की उपाधि किसको दी गई थी? लाला लाजपत राय को। नेहरू रिपोर्ट तैयार की थी। भाई, ये मोतीलाल नेहरू ने इसको तैयार किया था, नेहरू रिपोर्ट को। कांग्रेस दल की उग्र शाखा ने, जिसके एक प्रमुख नेता जवाहरलाल नेहरू थे, इंडिपेंडेंस फॉर इंडिया लीग की स्थापना की। वह लीग किसके विरोध में स्थापित हुई थी? देखिए, ये नेहरू रिपोर्ट के खिलाफ ये स्थापित हुई थी।
कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन एवं पूर्ण स्वराज प्रस्ताव उन्नीस सौ उनतीस। तो चलिए इसको देखते हैं। 1921 में अहमदाबाद अधिवेशन में निम्नलिखित नेताओं में से किसने संपूर्ण स्वराज को कांग्रेस का लक्ष्य मानने का प्रस्ताव रखा? ये रखा हसरत मोहानी ने। कांग्रेस ने कब पहली बार भारत की स्वतंत्रता का प्रस्ताव पारित किया था? ये पारित किया था उन्नीस सौ उनतीस में। पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव लाहौर कांग्रेस में पारित किया गया वर्ष ये उन्नीस सौ उनतीस में किया गया। निम्नलिखित में से किस एक ने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के उस अधिवेशन की अध्यक्षता की जिसमें पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित हुआ था? ये जवाहरलाल नेहरू ने किया था। कांग्रेस के उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस का लक्ष्य पूर्ण स्वराज किसके द्वारा घोषित किया गया? जवाहरलाल नेहरू ने इसको घोषित किया था, रावी नदी के तट पर यह हुआ था। इकतीस दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस को अर्धरात्रि में भारतीय राष्ट्रीय राष्ट्रध्वज का को किसने फहराया था? देखिए, मोतीलाल नेहरू तो नहीं, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने भी नहीं फहराया था, उसको फहराया था जवाहरलाल नेहरू ने। निम्नलिखित भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशनों में से किसमें कांग्रेस का लक्ष्य पूर्ण स्वराज घोषित किया गया? तो ये था लाहौर, लाहौर में पूर्ण स्वराज घोषित किया गया। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन उन्नीस सौ उनतीस के अध्यक्ष थे ये थे जवाहरलाल नेहरू। अब देखते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन को। किस कांग्रेस सत्र में कार्यकारी कमेटी को सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ करने का अधिकार दिया गया था? ये दिया गया था लाहौर सत्र में। दांडी यात्रा के साथ निम्नलिखित में से क्या प्रारंभ हुआ? सविनय अवज्ञा आंदोलन प्रारंभ हुआ। सविनय अवज्ञा आंदोलन के रूप में गांधी जी ने दांडी मार्च प्रारंभ किया था। 12 मार्च 1930 को प्रारंभ किया था। गांधी जी ने दांडी यात्रा प्रारंभ की थी। साबरमती से दांडी यात्रा प्रारंभ की थी गांधी जी ने। महात्मा गांधी ने 1930 में सविनय अवज्ञा आंदोलन का प्रारंभ किया था, तो ये किया था दांडी से। सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ ये शुरू हुआ दांडी मार्च के बाद। ऐतिहासिक दांडी मार्च का संबंध है। नमक कानून को तोड़ने से संबंध है इसका। निम्न में से सबसे पहले कौन सी घटना घटी? तो ये था ये था साइमन, देखिए इनमें सबसे पहले साइमन कमीशन भारत आया था, इसी के, इसके बाद ही भारत छोड़ो, गांधी इरविन और बाकी चीज़ें हुई थी। भारतीय इतिहास में 6 अप्रैल 1930 की तिथि जानी जाती है। महात्मा गांधी द्वारा दांडी मार्च से जानी जाती है ये। नमक सत्याग्रह के समय गांधी जी के गिरफ्तार हो जाने के बाद आंदोलन के नेता के रूप में उनका स्थान किसने लिया? देखिए अब्बास तैयब जी ने उनका स्थान लिया था। महात्मा गांधी धरसना नामक गोदाम पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं के धावे के समय कहाँ थे? यरवदा जेल में थे वो। आचार्य विनोबा भावे किस आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रथम बार गिरफ्तार हुए थे? तो ये सविनय अवज्ञा आंदोलन के लिए गिरफ्तार हुए थे। गांधी जी ने जिस विदेशी पत्रकार को दांडी मार्च के समय अपने साबरमती आश्रम में ठहराया वह था। वेब मिलर थे वो। लाल कुर्ती दल संगठित किया गया था अंग्रेजों को निकालने के लिए, रेड शर्ट्स, और खान अब्दुल गफ्फार खान ने इसको बनाया था। ये भी बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, कई बार लोग इसको नहीं समझते हैं, वो और चीज़ों से लिंक कर लेते हैं। गढ़वाल रेजिमेंट के सैनिकों ने प्रदर्शनकारियों पर गोली चलाने से इनकार कर दिया था सविनय अवज्ञा आंदोलन में। लाल कुर्ती आंदोलन के नेता थे तो ये थे खान अब्दुल गफ्फार खान। सन 1930 में अंग्रेज सरकार के विरुद्ध प्रसिद्ध पेशावर कांड का नायक कौन था? ये थे वीर चंद्र सिंह गढ़वाली। जिया तरंग आंदोलन कहाँ प्रारंभ हुआ था? ये मणिपुर में प्रारंभ हुआ था।
बेगूसराय के चौकीदारी टैक्स के विरुद्ध आंदोलन का हिस्सा था, एक हिस्सा था। ये था सविनय अवज्ञा आंदोलन। सविनय अवज्ञा आंदोलन यानी सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट की असफलता के बाद गांधी जी ने महत्व दिया। रचनात्मक कार्यक्रम को महत्व दिया था गांधी जी ने इसके बाद। प्रभावती देवी किस क्षेत्र की स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थी? ये पटना की थी ये। गांधी इरविन समझौता से संबंधित प्रश्नों को देखते हैं। गांधी इरविन समझौते पर हस्ताक्षर हुए। ये हुए 1931 में। 5 मार्च 1931 को निम्न में से कौन समझौता हुआ? ये इरविन गांधी समझौता हुआ था। इसी समझौते के बाद वो गोलमेज सम्मेलन के लिए राजी हुए थे। निम्नलिखित में से किसका स्थगन गांधी इरविन समझौते में किया जाना प्रस्तावित था? तो सविनय अवज्ञा आंदोलन का स्थगन किया जाना शामिल था। गांधी इरविन समझौते के हस्ताक्षरित होने में किसने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई? तेज बहादुर सप्रू ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। निम्नलिखित व्यक्तियों में से किसने इरविन तथा गांधी को दो महात्मा कहा था? ये कहा था सरोजनी नायडू ने। अब देखते हैं कांग्रेस का कराची अधिवेशन 1931। निम्नलिखित में से किसने भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन का सभापतित्व किया था? ये किया था वल्लभ भाई पटेल ने। 1931 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कराची अधिवेशन के लिए जिसकी अध्यक्षता सरदार पटेल कर रहे थे, किसने मूल अधिकारों तथा आर्थिक कार्यक्रम पर संकल्प प्रारूपित किया था? ये प्रारूप किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। अब देखते हैं गोलमेज सम्मेलन को। निम्नलिखित में से किस भारतीय नेता ने लंदन में प्रथम गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था? ये लिया था मौला, मौलाना मोहम्मद अली ने। लंदन में संपन्न हुए गोलमेज सम्मेलन में भारतीय ईसाइयों का प्रतिनिधित्व किसने किया था?
के टी पॉल ने किया था यह प्रतिनिधित्व। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व किसने किया? महात्मा गांधी ने किया प्रतिनिधित्व, एकमात्र वही प्रतिनिधि थे कांग्रेस के। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस के एक प्रतिनिधि के रूप में भाग लेने के लिए महात्मा गांधी बंबई से लंदन किस पानी के जहाज में गए थे? उसका नाम क्या था? उसका नाम था एस एस राजपूताना। महात्मा गांधी दिसंबर 1931 में खाली हाथ कहाँ से भारत लौटे? लंदन से लौटे खाली हाथ। द्वितीय गोलमेज सम्मेलन किस प्रश्न पर असफल रहा? सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के ऊपर में, यानी अलग अलग कम्युनिटी के लिए जो अलग अलग प्रतिनिधित्व का जो प्रस्ताव था ना, इस मामले पे यह असफल हो गया था। उस भारतीय का नाम क्या था जिसने तीनों गोलमेज सम्मेलनों में भाग लिया था? तो देखिए, वो थे बी आर अंबेडकर। गोलमेज सम्मेलन में दरअसल क्या था ना कि कॉन्स्टिट्यूशन बनाने को लेकर लंबी चौड़ी बातें हो रही थी और शासन के बारे में, तो इसी गोलमेज सम्मेलन के बाद ही 1935 का अधिनियम आया था। तो जाहिर सी बात है कि डॉक्टर अंबेडकर को वहाँ रहना जरूरी ही था। सांप्रदायिक पंचायत एवं पूना पैक्ट 1932 को देखें कि निम्नलिखित में से किसने सांप्रदायिक अधिनिर्णय घोषित किया? ये घोषित किया रैमजे मैकडोनाल्ड ने। अगस्त 1932 के रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचायत के द्वारा पहली बार एक पृथक निर्वाचक समूह बनाया गया। अछूतों के लिए बनाया गया था वो। मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचायत यानी कॉमनल अवार्ड ने किसे पृथक चुनाव क्षेत्र एवं आरक्षित सीटें आवंटित नहीं की थी? देखिए, बौद्धों को नहीं किया था, बाकी सबको किया था, मुसलमानों को, सिखों को, अनुसूचित जातियों को। बौद्ध को ये लोग समझ नहीं पाए थे या उनकी संख्या कम थी और या हिंदुओं में उनको गिन लिया गया था। महात्मा गांधी ने अपना पहला आमरण अनशन कब प्रारंभ किया था? ये किया था सांप्रदायिक निर्णय यानी कॉमनल अवार्ड के समय में। सांप्रदायिक अवार्ड एवं पूना पैक्ट में क्रमशः दलित वर्ग के लिए कितनी सीटें दी गई?
ये क्रमशः इकहत्तर व एक सौ सैंतालीस दी गई। पूना पैक्ट संबंधित था। ये दलित वर्ग से संबंधित था, उनके प्रतिनिधित्व से संबंधित था। श्री बी आर अंबेडकर व गांधी जी के बीच एक समझौता हुआ था जो कहलाता है, ये कहलाता है पूना समझौता। पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किए थे। पूना पैक्ट पर हस्ताक्षर किए थे, ये किए थे गांधी जी के समर्थकों एवं अंबेडकर ने। निम्नलिखित में से किसने ऐतिहासिक 1932 के पूना समझौते पर समझौते पर हस्ताक्षर नहीं किए थे? देखिए 1932 में जब पूना समझौता हुआ था ना, उसमें गांधी जी ने हस्ताक्षर नहीं किया था, एम के गांधी ने। 1932 में पूना पैक्ट के बाद हरिजन सेवक संघ की स्थापना हुई, इसके अध्यक्ष थे घनश्याम दास बिरला, इसके अध्यक्ष थे। ऑल इंडिया अनटचेबिलिटी लीग बाद में जिसका नाम बदलकर हरिजन सेवक संघ हुआ, इसके प्रथम अध्यक्ष निम्नलिखित में से थे। ये थे जी डी बिरला। 1932 में स्थगित अखिल भारतीय अछूत विरोधी लीग के प्रथम प्रेसिडेंट थे। ये थे जी डी बिरला। अखिल भारतीय हरिजन संघ या हरिजन सेवक संघ की स्थापना किसने की थी? ये की थी महात्मा गांधी ने। दलित वर्गों का संघ स्थापित किया गया, ये स्थापित किया था डॉक्टर बी आर अंबेडकर द्वारा। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक हुई, तो ये पहली बैठक हुई थी पटना में हुई थी। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक हुई थी तो ये पटना में हुई थी। तो चलिए इसी के साथ हमने 150 प्रश्नों के सेट को देखा। ये सेट थ्री है अभी इस सीरीज का। तो इसमें 150 प्रश्न हैं, सभी प्रश्न बहुत खास हैं, सभी प्रश्नों को देख लीजिए। मेरा ये जो सीरीज है ना, ये सीरियस एस्पिरेंट के लिए है, जो लोग एकदम सीरियस हैं। बाकी तो मैं इसमें एक्स्ट्रा बातें नहीं बोलता हूँ, जो कंटेंट है उतना ही बताता हूँ। तो चलिए अभी के लिए इतना ही, फिर एक छोटा सा ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद फिर हम लोग मिलते हैं। धन्यवाद।